मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, मैं Nishant Kumar आप सभी को इंटीग्रल एकेडमी के इस चैनल पे स्वागत करता हूं। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे Work Energy and Power का लेक्चर नंबर फोर, जिसका नाम है conservation of mechanical energy. Work energy and power का सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेक्चर यही है। Conservation of mechanical energy से सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं। अगर आपको विश्वास नहीं हो रहा है तो आप जाएं और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर उठा करके देख ले, वहाँ पे work energy and power chapter से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आया होगा वो conservation of mechanical energy से। तो ये चैप्टर आ, समझने के लिए मैं फिर से आपको कह रहा हूँ कि पीछे का लेक्चर समझना ज़रूरी है। तो पीछे का जो भी लेक्चर है वन टू थ्री फोर जा करके देख लें, फिर वहाँ से वन टू थ्री जा करके देख लें, फिर ये कंटिन्यू करें। जाएँ यूट्यूब पर टाइप करें work energy and power lecture number one, lecture number two by Nishant sir, वहाँ से देख करके स्टडी करें, तब इसको कंटिन्यू करें। अगर आपको सारी चीज़ें आती है तो बहुत अच्छी बात है। आइए स्टार्ट करते हैं। साथ ही साथ मैं आपको एक और चीज़ बता दूं कि मैंने लाइव क्लासेस भी स्टार्ट कर दिया है। अगर आप लाइव क्लास करना चाहते हैं मुझसे तो नीचे दिए हुए नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। और इसमें हमने एक free of cost counselling class भी स्टार्ट किया है, जिसमें आपको करियर से रिलेटेड कोई भी दुविधा होगी तो नीचे दिए नंबर पे मेल कर दीजिए, हमारी टीम आपसे कांटेक्ट करेगी और एक फ्री काउंसलिंग क्लास आपको बुक कर दी जाएगी। <clears throat> For example, मान लो तुम टाइम मैनेज नहीं कर पा रहे हो, या दूसरी एक सबसे ज़्यादा समस्या आती है कि इलेवेंथ क्लास कंप्लीट हो जाता है, ट्वेल्थ क्लास में हम आ जाते हैं, ट्वेल्थ क्लास का पूरा का पूरा सिलेबस होता है, बोर्ड होता है, प्लस इलेवेंथ क्लास हमारा पूरा का पूरा होता है, उधर छूट गया होता है, कुछ छूटे होते हैं, कुछ पढ़े होते हैं, कुछ भूल रहे होते हैं, कुछ में प्रैक्टिस नहीं होता है। तो ट्वेल्थ क्लास पढ़ते हुए इलेवेंथ क्लास का स्टडी कैसे करें, या फिर अगर आप इलेवेंथ क्लास में नए नए स्टूडेंट आए हैं और आपसे न्यूमेरिकल नहीं बन रहा है, टाइम मैनेजमेंट से रिलेटेड आपको प्रॉब्लम है, आपके पास अच्छी सोर्सेज नहीं है, कोई भी दिक्कत आपको स्टडी से रिलेटेड है तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। हम आपको जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा हेल्प करेंगे, सपोर्ट करेंगे आपको। आइए स्टार्ट करते हैं Work Energy and Power का लेक्चर नंबर फोर। इसमें हम पढ़ेंगे conservation of mechanical energy, conservation of mechanical energy. NEET और jee के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं फिर से बता रहा हूं कि neet और jee के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। और आज वैसे वैसे क्वेश्चंस करेंगे जो neet में jee में आए हुए हैं, प्लस एच सी वर्मा बुक से कुछ अच्छे अच्छे जो एक्सरसाइज में क्वेश्चन दिए हैं उनको भी उठा करके हम यहाँ पे सॉल्व करेंगे और सीखने की कोशिश करेंगे। तो अगर आप neet की तैयारी करते हैं, अगर आप jee की तैयारी करते हैं तो नोट्स लेकर के बैठें और मन लगा करके पढ़ाई करें। ये वीडियो आपके लिए है। ये पढ़ते हैं यहाँ पे बच्चों, लास्ट क्लास में मैंने आपको बताया था कि delta U is equal to minus of work done by conservative force.
ये चीज़ मैंने आपको बता दिया था लास्ट क्लास में। इसको इक्वेशन नंबर वन बोलो, इसको साइड करो अभी, इसका अभी काम नहीं है, बाद में काम पड़ेगा। हम क्या करेंगे, work done by conservative force is equal to, हमें मालूम है वो होता है एफ डॉट डी एक्स। अब बच्चों एफ डॉट डी एक्स को हम क्या लिख सकते हैं, M into D V upon, या ऐसे लिख दो एम फोर्स के जगह पे एम ए डी एक्स लिख सकते हैं, और ए के जगह पर M into D V upon D T लिख सकते हैं। ए के जगह पे D V upon D T लिख सकते हैं, इंटू एक ऑलरेडी हमारे पास डी एक्स है। ये जो D x upon D T हो गया, ये D x upon D T क्या होता है, ये वेलोसिटी होता है। तो हमारे पास एक निकल कर चला आया चीज़ एम वी डी वी। अब इसको इंटीग्रेट कर दो, कहाँ से कहाँ तक, we initial से लेकर के we final तक इंटीग्रेट करो। जब इसको इंटीग्रेट करोगे तो m into V square by two V initial से लेकर के we final तक। यहाँ लिखता हूँ मैं, it implies work done by conservative force is equal to V square मतलब हो गया आपका यहाँ पे हाफ एम बाहर निकाल दो पहले ही, one by two M V final का स्क्वायर माइनस वी इनिशियल का स्क्वायर। इसको थोड़ा सा और अच्छे से हम लिख सकते हैं, हम इसको लिख देंगे work done by conservative force is equal to half M V final का square minus half M V initial का स्क्वायर। ठीक है, इसी को हम लिख सकते हैं work done by conservative force is equal to K final minus K initial, kinetic energy final minus kinetic energy initial. अब देखो इस वैल्यू को उठा करके यहाँ पे डाल दो, इस वाले में दो इक्वेशन नंबर दो की वैल्यू उठाओ, इक्वेशन नंबर वन में डालो तो तुम्हें क्या मिल जाएगा, डेल्टा यू को हम लिख सकते हैं U final minus U initial. यहाँ लिख दे रहा हूँ from equation number one, U final minus U initial is equal to minus of K final minus K initial. यहाँ से आ जाएगा U final minus U initial is equal to minus K final, ये माइनस इन अंदर चला जाएगा, minus K final plus K initial. इसी चीज़ को थोड़ा अगर सुधार करके अच्छे से लिखें तो ये हो जाएगा, इस you initial को राइट में ले आओ और के फाइनल को लेफ्ट में ले जाओ, तो हो जाएगा U I plus K I is equal to U F plus K F. ये जो हमारे पास इक्वेशन बन करके आया, यही इक्वेशन होता है conservation of mechanical energy.
Conservation of mechanical energy. देखो ये यू आई क्या है, इनिशियल पोटेंशियल Energy, के आई क्या है, initial kinetic energy, U final क्या है, final potential energy, K final क्या है, फाइनल काइनेटिक Energy. और ये Conservation of Mechanical Energy, इसी इक्वेशन को बोलते हैं Conservation of Mechanical Energy. और सब जो सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे ये है कि जो ये Conservation of Mechanical Energy का जो इक्वेशन है उसमें this equation is applied if external force and non conservative force are absent. ये दोनों एब्सेंट रहेंगे तभी हम इस इक्वेशन को अप्लाई कर सकते हैं। इस चीज़ को ध्यान से भेजे में घुसा करके रख लो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये पॉइंट neet का एग्जाम दोगे या फिर जो बिहार मेडिकल होता है, अब तो neet में मिल गया है, बिहार इंजीनियरिंग बी सी सी का जो एग्जाम होता है उसमें ये वाला स्टेटमेंट डायरेक्ट पूछ सकता है। आपको jee मेन में तो ये नहीं पूछेगा, jee मेंस में न्यूमेरिकल थोड़ा अपर लेवल पे पूछ, पूछ, आ, पूछेगा। चांसेस हैं 10-15% की ऐसे ऐसे कभी-कभी स्टेटमेंट उठा करके neet में भी डाल सकता है, और ऐसे ऐसे स्टेटमेंट उठा करके तो स्टेट लेवल के एग्जाम्स होते हैं उसमें तो डालता ही है। इसको लिख लो, मैं इसको मिटा करके थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। अब बच्चों मान लो मेरे पास एक्सटर्नल फोर्स भी दिया है और नॉन कंजर्वेटिव फोर्स मतलब फ्रिक्शनल फोर्स भी अगर दे दे तब क्या करेंगे हम, तो उस केस की देखते हैं हम। If external force, if external and non conservative forces are given. तुम्हें समझ में नहीं आ रहा होगा, वैसे मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ। मान लो मेरे पास ऐसे एक सिस्टम दिया हुआ है, स्प्रिंग लगा हुआ है, स्प्रिंग फोर्स आ गया मतलब क्या है, कंजर्वेटिव। एक्सटर्नल फोर्स आ गया, ये हो गया एफ एक्सटर्नल, ब्लॉक का मास एम, जब ये राइटवर्ड मूव करेगा तो लेफ्टवर्ड क्या होगा, एफ एस पी आएगा, स्प्रिंग फोर्स, और यहाँ पे लेफ्टवर्ड एक फ्रिक्शनल फोर्स भी आएगा। मान लो, मान लो ये दीवार है, ये एक वॉल है, इस पे एक ब्लॉक ऐसे है और यहाँ पे ये ग्राउंड से एक स्प्रिंग के थ्रू जुड़ा हुआ है ऐसे है। मैंने क्या किया, इस पे एक एफ एक्सटर्नल लगा करके इसको प्रेस किया नीचे, डाउनवर्ड इसको प्रेस करेंगे। इस ब्लॉक का मास एम, तो डाउनवर्ड क्या आएगा, एक एम जी आएगा, और जब इसको प्रेस करेंगे तो अपवर्ड क्या लगेगा, एक एफ एस पी लगेगा, और एक्सटर्नल फोर्स भी है। और सपोज ये फ्रिक्शनल सरफेस नहीं है तो यहाँ पे अपवर्ड एक, सपोज ये फ्रिक्शनल सरफेस अगर है तो यहाँ पे अपवर्ड एक स्मॉल एफ लगेगा, फ्रिक्शनल फोर्स लगेगा। डाउनवर्ड प्रेस करेंगे अपवर्ड फ्रिक्शनल फोर्स लगेगा। अगर कुछ ऐसा केस दिया है तब क्या करेंगे, तो उस केस में हम क्या करेंगे, इसको मिटा दे रहा हूँ मैं। अगर ऐसा सिचुएशन हमारे पास दिया होगा तो हम सिंपल क्या करेंगे कि हम जानते हैं according to Newton's second law, according to Newton's second law, F net is equal to M into A, ठीक है। अभी फिर से क्या करेंगे, एम इंटू ए की जगह पर dv upon dt लिख देंगे, ओके। और यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक dx upon dx कर देते हैं, मल्टीप्लाई डिवाइड कर दोगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन यहाँ पे dx upon dt कुछ बन के निकल जाएगा, ये हमारे पास वेलोसिटी बन जाएगा। तो F net हो गया, F net is equal to m into v d v upon d x. इस dx को उठा के लेफ्ट में ले आओ, तो F net into d x is equal to m v d v, दोनों तरफ इंटीग्रेट कर दो। और integration of F into d x क्या होता है, Work होता है। तो अगर एफ नेट लग गया मतलब क्या, नेट वर्क डन। तो यहाँ पे लिख सकते हो W net is equal to M into V square by two, limits put कर दो वी इनिशियल से लेकर के वी फाइनल तक। जब ऐसा करोगे तो तुम्हारे पास निकल करके आ जाएगा W net is equal to half M V final का square minus half M V initial का स्क्वायर। नेट वर्क डन, इस नेट वर्क डन का क्या मतलब है? इसका ये मतलब है कि जो भी सिस्टम है हमारे पास, उस सिस्टम में सारे फोर्सेस के द्वारा जो वर्क हो रहे हैं सबको जोड़ करके नेट कर दिया गया। तो मान लो डब्ल्यू नेट के जगह पर हम क्या करेंगे, यहाँ पे वर्क डन बाय ग्रेविटी लिख दो, plus work done by spring लिख दो, plus Work done by, हम्म, क्या लिख दोगे तुम, एक्सटर्नल फोर्स लिख दो plus work done by frictional force that is equal to K final minus K initial. ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होगा इसमें तुमको अभी तक। अब देखो बच्चों, ये जो Work done by gravity और Work done by spring, ये दोनों क्या है, कंजर्वेटिव। ग्रेविटेशनल फोर्स और स्प्रिंग फोर्स कंजर्वेटिव फोर्सेस होते हैं, तो इनको कंजर्वेटिव बोलो। और जो Work done by frictional force होता है वो क्या होता है, नॉन कंजर्वेटिव। तो हमारे पास यहाँ पे एक सुंदर सा, सुंदर सा इक्वेशन बन के आ रहा है। क्या इक्वेशन बन के आ रहा है, Work done by external force plus work done by conservative force plus work done by non conservative force is equal to K final minus K initial. Wow. तो बच्चों, एक ऐसा क्वेश्चन जिस क्वेश्चन में आप, आ, change, uh, conservation of mechanical energy लगा सकते हो, उसके लिए मैंने कंसेप्ट आपको पहले बता दिया था कंजर्वेशन ऑफ Mechanical Energy का। ऐसे क्वेश्चंस जिसमें आप conservation of Mechanical Energy concept नहीं लगा सकते हो, वहाँ पे ये वाला कंसेप्ट लगेगा। Work done by external force देख लो, कंजर्वेटिव फोर्स में तुम्हारे पास ग्रेविटेशनल फोर्स दिया होगा, स्प्रिंग फोर्स दिया होगा, जो भी दिया होगा वो देख लो। नॉन कंजर्वेटिव फोर्स मतलब तुमसे जनरली तुमसे फ्रिक्शन नहीं दे देगा, और कुछ विस्कस वगैरह तो बहुत अपर चीज़ें हो गई वो नहीं देगा। क्या करता है कि नॉन कंजर्वेटिव में तुमको हमेशा वो फ्रिक्शनल फोर्स ही देगा। तो Work done by frictional force देख लो और उसको इक्वेट कर दो के फाइनल माइनस के इनिशियल से। तो आओ इसको मिटा करके अब थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं और इस इक्वेशन को थोड़ा और अच्छे से सजा के लिख देते हैं। इसको हम कैसे लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं Work done by external force plus work done by non conservative force is equal to, इस कंजर्वेटिव फोर्स को उठा के राइट साइड में ले जाकर चेप डालो उधर, K final minus K initial minus work done by conservative force. अब तुमको मालूम होगा, तुमको हम बताए थे थोड़ी देर पहले ही कि minus of Work done by conservative force क्या होता है, U final minus U initial होता है। लिख दो यहाँ से क्या हो जाएगा, यहीं लिख दो K final minus K initial plus U final minus U initial. तो यहाँ पे अब तुम क्या करो, Work done by external force plus work done by non conservative force is equal to U F plus K F minus U I plus K I. दोनों माइनस वालों को साथ में लिख दो।
ये लिख सकते हो तुम। अब ध्यान रखो यहाँ पे कि जिस तरीके से इसके पहले वाले में तुम लिखे थे, जिस तरीके से इसके पहले वाला जो Conservation of Mechanical Energy वाला जो कॉन्सेप्ट आया था उसमें तुम लिखे थे कि ये एक्सटर्नल फोर्स और नॉन कंजर्वेटिव फोर्स जब एब्सेंट रहेंगे तब अप्लाई होगा, उसी तरीके से यहाँ लिख दो कि जब एक्सटर्नल फोर्स और नॉन कंजर्वेटिव फोर्स प्रेजेंट रहेंगे तब ये अप्लाई होगा। इस यहाँ पे लिख सकते हो this equation is applied if external and non-conservative force are present. अगर ये प्रेजेंट नहीं है तो क्या हो जाएगा भाई, देख सकते हो तुम, अगर ये प्रेजेंट नहीं होंगे तो ये दोनों जीरो हो जाएंगे, दोनों जीरो होते हैं ये एक दूसरे के बराबर हो जाएगा, जो पहले मैंने तुमको बताया था थोड़ी देर पहले, Conservation of Mechanical Energy हो जाएगा। तो इस तरीके से भी तुम देख सकते हो। तो ये था basic Conservation of Mechanical Energy का कॉन्सेप्ट। अब इस कॉन्सेप्ट का एप्लीकेशन देखो, जो भी तुम्हारे jee में और neet में अच्छे अच्छे क्वेश्चंस आए हैं उनको यूज़ करते हैं, उनको बनाने की कोशिश अब करते हैं हम। इसको छाप लो, कॉपी में नोट्स करके चेप डालो, पूरा एकदम लिख दो और उसको रख दो, सोने की तरह एकदम बक्से में ले जाकर रख देना उसको, एग्जाम के टाइम में काम आएगा। और अब, अब आगे बढ़ते हैं, न्यूमेरिकल देखते हैं। अब एक हमारे पास एग्जाम्पल एच सी वर्मा का फेमस एग्जाम्पल है, एच सी वी का एग्जाम्पल है। एक्सरसाइज का क्वेश्चन दिया हुआ, अच्छा क्वेश्चन है ये। कह रहा है initially the spring is unstretched and the system is released from rest. Okay, assuming no friction in pulley find the maximum elongation in spring. बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखो बच्चों, जब इसको होल्ड करके, ऐसे होल्ड करके रखा गया है, तो जब तक ये होल्ड करके रखा गया है स्प्रिंग जो है अपने नेचुरल लेंथ पे है, ठीक है। जैसे इसको आप तुम हटा दोगे हाथ तो ये ब्लॉक नीचे गिरेगा, जब ये नीचे गिरेगा तो स्प्रिंग स्ट्रेच होगा, तो इसका फिगर कुछ ऐसे बन जाएगा। इसका फिगर अब की बार बन जाएगा, छोटा सा फिगर बना देता हूँ, छोटू सुक फील आना चाहिए, तो लो फील ले लो।
मान लो कि इसमें जो स्ट्रेचिंग हुई है वो एक्स हुआ है और जो ब्लॉक नीचे आया है वो भी ब्लॉक नीचे आया है एक्स। भाई ये ब्लॉक नीचे तो आएगा ना, और ये स्प्रिंग स्ट्रेच होगा तो स्ट्रेच होकर के एक्स स्ट्रेच हुआ और ब्लॉक एक्स नीचे आया। तो इसमें आ, देख लो कौन कौन से फोर्सेज हैं इसमें। एक तो नीचे के तरफ क्या होगा, एम जी एक्ट करेगा, इसमें स्प्रिंग फोर्स होगा, तो Conservation of Mechanical Energy लग जाएगा, कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं है, नॉन कंजर्वेटिव नहीं है। तो U I plus K I is equal to U F plus K F लगाओ। यू आई मतलब इनिशियल पोटेंशियल एनर्जी, तो क्या इस स्प्रिंग में इनिशियल पोटेंशियल एनर्जी है ना, ये स्ट्रेच नहीं हुआ है, जब तक स्ट्रेच नहीं होगा तब तक पोटेंशियल एनर्जी इसमें नहीं आएगा। इसमें है ना, रेस्ट पे है, तो ये हो गया zero plus kinetic energy initial कुछ है इस ब्लॉक में नहीं, ये यहाँ पे रुका हुआ है, तो जब ये ब्लॉक यहाँ पे रुका हुआ है तो वेलोसिटी जीरो, जब वेलोसिटी जीरो मतलब काइनेटिक एनर्जी जीरो, यहाँ पे जीरो लिख दो, this is equal to U final. ये एक्स स्ट्रेच होकर के गया तो स्प्रिंग के अंदर जो पोटेंशियल एनर्जी, एनर्जी आ गया वो हाफ के एक्स स्क्वायर आ गया, और ये ब्लॉक नीचे आया है तो इसके अंदर भी तो कुछ ना कुछ पोटेंशियल एनर्जी होगा, बिल्कुल होगा, नीचे आया है तो यहाँ पे माइनस एम जी एच के जगह पे एक्स नीचे आया है तो एक्स लिखेंगे आप, प्लस के फाइनल जीरो हो गया, तो half K X square is equal to M G X, एक एक्स से एक एक्स मर जाएगा और ये x is equal to two M G upon K आ गया आंसर। ब्लॉक के अंदर, सॉरी स्प्रिंग के अंदर जो स्ट्रेचिंग हुई है ना वो टू एम जी अपॉन के हुई है। ये एच सी वर्मा का क्वेश्चन है, इसको बना लो, छाप लो अपने नोटबुक में, इसको मिटा करके एक दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, और दूसरा क्वेश्चन भी एच सी वर्मा का ही है। किसी से कोई प्यार न करे। जो हमारे पास अगला क्वेश्चन है वो ऐसा है, सो रहे हो तो जग जाओ और जग रहे हो तो सो मत, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट चीज़ चल रहा है। या ऐसा चीज़ चल रहा है ना, ऐसा चीज़ चल रहा है कि एग्जाम में एग्जैक्ट आएगा, वैल्यू खाली इधर उधर डाल देगा, क्योंकि लास्ट ईयर के जो तुम क्वेश्चन उठा करके देखोगे ना तो Conservation of Mechanical Energy का एकदम लगातार क्वेश्चन आया हुआ, क्वेश्चन पे क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है, ऐसे इंपॉर्टेंट है ये। ऐसे दिया हुआ है, अब की बार पुली नहीं है, ब्लॉक एम है और इसके अंदर के दिया हुआ है, स्प्रिंग कांस्टेंट। कह रहा है कि the block is initially kept and spring is at its natural length, find the elongation in spring when the block is released. वाह, कितना अच्छा बात बोला है। देखो, जब हम इसको रोक करके ऐसे रखे हुए हैं, तो इसको रोक करके रखे हैं तो अभी स्प्रिंग जो है वो नेचुरल लेंथ पे है। जैसे इसको छोड़ेंगे ये नीचे आएगा और नीचे आकर के जितना नीचे आ सकता है उतना नीचे तक आएगा। और ये ब्लॉक कितना नीचे तक आएगा, जितना नीचे तक इस स्प्रिंग को इलोंगेट होने की जो एबिलिटी होगी उतना, ये स्प्रिंग जितना इलोंगेट होगा ये चच्चा उतना नीचे आएगा। तो अब की बार हम क्या करते हैं, इसी को जब रिलीज हो गया तब का फिगर ड्रॉ करते हैं और स्प्रिंग थोड़ा सा स्ट्रेच हुआ है तो थोड़ा सा ऐसे बना देंगे, थोड़ा फील आना चाहिए ना भाई। फील नहीं आया तो भाई इतना बड़ा नौकरी छोड़ करके टीचर बनने की क्या फ़ायदा होगा, तो जब फील नहीं आएगा तो। ये बेस लाइन हो गया और मान लिया मैंने कि ये एक्स दिया हुआ, ये इस, इसके एक्स नीचे ये आया हुआ है, तो नीचे की तरफ कौन सा फोर्स लगेगा, एम जी, नीचे एम जी लग रहा है तो स्प्रिंग के ऊपर कौन सा स्प्रिंग के पर के एक्स फोर्स लगेगा। ये चीज़ ध्यान देना कि ये ब्लॉक जब रिलीज हो जाएगा, नीचे आएगा, तो ये अपने मैक्सिमम हाइट मतलब यहाँ तक आएगा, फिर ऊपर रिबाउंड करेगा, फिर नीचे आएगा, फिर ऊपर जाएगा, ये ऑसिलेटरी मोशन इसमें चालू हो जाएगा। तो ऑसिलेशन का ध्यान नहीं देना है हमें, सिर्फ इसका एक्स फाइंड आउट करना है। तो वही फॉर्मूला लगाओ, U I plus K I is equal to U F plus K F, U I zero plus K I zero that is equal to U F half K X square minus M G X plus zero, और यहाँ से half K X square is equal to M G X आ गया, एक्स से एक्स मर जाएगा और यहाँ से जो एक्स होगा वो टू एम जी अपॉन के निकल के आ जाएगा। मतलब पीछे वाला जो क्वेश्चन था उस, उसके बराबर ही आ गया। अच्छा है, दोनों में सेम आ गया। तो इस तरीके से तुमको अगर स्प्रिंग का दिया होगा तो तुम बना सकते हो। अब आओ थोड़ा सा अदर टाइप के क्वेश्चन करते हैं, मतलब स्प्रिंग का ही होगा, थोड़ा सा तो घुमाते ही इसको, थोड़ा सा मज़ा नहीं आ रहा है इसमें, ये तो नॉर्मल दिया हुआ है, थोड़ा सा अपर लेवल में चलते हैं अब। ये बच्चों जो हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है एच सी वर्मा का है। एच सी वर्मा का एक फेमस क्वेश्चन है, हर टीचर अपने क्लास में कराते हैं ये, और इसको करके देखते हैं क्या है इसमें। एक फिगर ड्रॉ किया हुआ है, हम भी ड्रॉ करते हैं फिगर।
कह रहा है कि ग्राउंड से, ये ग्राउंड मान लो, ग्राउंड से ये वाला जो हाइट है वो वन मीटर दिया हुआ है, ठीक है, और ये वाला जो हाइट है वो 0.8 मीटर दिया हुआ है। क्वेश्चन कह रहा है a block of mass one kilogram, एक यहाँ पे मास है वन किलोग्राम का, a block of mass one kilogram is placed at point A, इसको ए मानो और इसको बी मान लो, of a rough track, if block slides slightly push towards right, अगर इसको स्लाइटली पुश कर देते हैं towards right, it stops at point B. Calculate work done by frictional force on the block during its journey. अच्छा क्वेश्चन है, देखो कुछ है नहीं इसमें, देखने से भयानक लगता है। एसी वर्मा का बुक में जब इस क्वेश्चन को खोल करके देखते हैं ना तो बड़ा भयानक लगता है, लगता है कि पता नहीं बनेगा कि नहीं बनेगा, लेकिन तुमको बता रहे हैं बनेगा, जरूर बनेगा। करना क्या है कि पहले इस क्वेश्चन में क्या क्या रहा है समझ लो। इस क्वेश्चन में कह रहा है कि इस ब्लॉक को अगर हम स्लाइटली पुश करें तो ये नीचे गिरेगा और नीचे गिर करके यहाँ पे आएगा बॉटम पॉइंट पे और फिर ऊपर चढ़ेगा। 0.8 मीटर ये है तो ऊपर चढ़ के इस पॉइंट पे चला आएगा, बी पॉइंट पे चला आएगा। तो मान लो ये ब्लॉक बी पॉइंट पे चला आया। तो अब कह रहा है कि इस पूरी की पूरी जर्नी में इस ब्लॉक के ऊपर फ्रिक्शन के द्वारा कितना Work किया गया। तो बच्चे फ्रिक्शन के द्वारा जो Work डन फाइंड आउट करना है, तो फ्रिक्शनल फोर्स की बात कर रहा है तो Conservation of Mechanical Energy तो नहीं लग सकता, इतना तो क्लियर है। तो अब क्या लगेगा, अब लगेगा work done by external force plus work done by non conservative force is equal to U F plus K F minus U I plus K I. देखो इसमें किसी एक्सटर्नल फोर्स का बात नहीं किया है, कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं दिया है, तो ये डब्ल्यू एक्सटर्नल जीरो हो जाएगा। And work done by non conservative force, तो यहाँ पे फ्रिक्शन फोर्स एक्ट कर रहा है, तो हम लिख सकते हैं, यहाँ पे हम लिख देंगे work done by friction force small F, friction force is equal to, कह रहा है यू एफ मतलब फाइनल पोटेंशियल एनर्जी। इस ब्लॉक का फाइनल पोटेंशियल एनर्जी कितना है, जब ये ब्लॉक यहाँ से चलेगा तो इस ब्लॉक में इनिशियल पोटेंशियल एनर्जी यहाँ है, इनिशियल काइनेटिक एनर्जी यहाँ है, चलते चलते जब यहाँ पे पहुँच गया तो इनिश-, फाइनल पोटेंशियल एनर्जी और फाइनल काइनेटिक एनर्जी यहाँ हो जाएगा। तो यहाँ पे ब्लॉक कितना ऊपर है, 0.8 मीटर। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं you final की जगह पे एम जी और एच को लिख दो 0.8 और यहाँ पे m की वैल्यू दे दिया है वन किलोग्राम, तो वन ले लो, प्लस इस पॉइंट पे आके रुक जाएगा तो के फाइनल जीरो हो गया, minus U initial M G H, H one दिया हुआ है, एम दिया है वन इंटू जी दिया है जी और वन दे दिया, एच की वैल्यू वन और प्लस के आई कितना है जीरो है, इनिशियली तो रुका हुआ है तो के आई जीरो हो गया। तो यहाँ से अगर हम वर्क डन बाय फ्रिक्शन निकालें तो ये हो जाएगा zero point eight G minus one G, तो ये हो जाएगा minus of zero point two G. अगर जी की वैल्यू टेन ले लोगे तो work done by fric work done by frictional force is equal to minus of two joule आ गया। This is your correct answer. Answer match कर लेना, आंसर तो मुझे भी नहीं पता मालूम है, मैं तुम्हें बस प्रोसेस बताऊंगा, answer I also don't know, ठीक है, जाके वहाँ पे मैच कर लेना। ये चीज़ एक ध्यान दो यहाँ पे कि इस तरह के क्वेश्चंस तुम कैसे बना सकते हो, पॉइंट पे कैसे रहे तुम्हारे दिमाग पे। तो ध्यान रखो कि इस तरह के क्वेश्चन बनाने के लिए तुम्हें प्रैक्टिस करना पड़ेगा क्वेश्चन से। जब तक तुम प्रैक्टिस नहीं करोगे तब तक नहीं बनेगा। तो आओ इसको बनाओ, सॉल्व करो और देखो, इसके बाद कुछ दिक्कत होता है तो मेरे सॉल्यूशन देख लो, नहीं बिल्कुल नहीं समझ में आया तो पूरा सॉल्यूशन देख लो। मैं इसको मिटा के नेक्स्ट क्वेश्चन बताता हूँ। एक क्वेश्चन कह रहा है a particle is release from height S, a particle is released from height S from the surface of earth, from the surface of earth. At a certain height its kinetic energy is 3 times its potential energy. कह रहा है at a certain height its kinetic energy is 3 times potential energy. The height from the surface of earth and कह रहा है the height from the surface of earth and the speed of the particle at that instant are, and the speed of particle at that instant are. Option number A है S upon four comma under root of three G S upon two. Option number B दिया हुआ है S upon four comma three G three G S upon two. Option number C दिया है S upon four comma under root of three G S upon two. Next question, next दिया हुआ है S upon two, option D is S upon two comma under root of three G S upon two, ये दिया हुआ है। तो आज आप प्रैक्टिस करते हैं इसको, ज़रा वीडियो को पॉज करो, अब बनाने की कोशिश करो कि क्या तुमसे ये क्वेश्चन बनता है। ये क्वेश्चन है, यहाँ लिख रहा हूँ, ये क्वेश्चन है, कहाँ लिखूँ कहाँ लिखूँ कहाँ लिखूँ, इसको मिटा के लिखता हूँ। ये है neet 2021 का क्वेश्चन। अच्छा क्वेश्चन है, जरा पॉज करके बनाने की कोशिश करो, नहीं बनेगा तो I am always with you. Pause करके अगर बना लिए हो तो आ जाओ चेक कर लो, और अगर नहीं बनाए हो, नहीं बनाए, कोई दिक्कत है, परेशानी है, दुख दर्द दांत खाद खुजली कुछ भी है, तो आ जाओ मिल के बनाते हैं। कह रहा है कि a particle is release from height S, मान लिया कि ये पार्टिकल है और कह रहा है is release from height S from the surface of earth. मान लिया मैंने कि ये अर्थ है, अर्थ का सरफेस ये दिया हुआ, और इसका जो हाइट दिया है ना वो अर्थ से एस दिया हुआ है, मतलब एस ऊंचाई पे ये एक पार्टिकल रखा हुआ है। At a certain heights its kinetic energy is three times potential energy. सारा खेल यहीं पे रखा हुआ है। मान लिया कि जब हम इसको ड्रॉप करेंगे यहाँ से, तो इसको ड्रॉप करने के टाइम इसका इनिशियल स्पीड जीरो होगा, और ये पार्टिकल जब इस पॉइंट पर पहुंचा तो इसका kinetic energy is equal to three times potential energy हो गया। ठीक है, अब कह रहा है the height from the surface of earth, इस अर्थ से सरफेस, अर्थ के सरफेस से इस ऑब्जेक्ट का हाइट पूछ रहा है, and the speed of particle at that instant are. ये पार्टिकल यहाँ आएगा तो डाउनवर्ड वेलोसिटी we होगी इसकी, मान लिया मैंने। तो अब ये जो डिस्टेंस ग्राउंड से लेकर के इस ऑब्जेक्ट का जो डिस्टेंस है और इसकी स्पीड है वो पूछा हुआ है। तो मैंने मान लिया ग्राउंड से इस ऑब्जेक्ट का जो हाइट है वो वाई दिया हुआ है, ठीक है, ग्राउंड से ऑब्जेक्ट का हाइट वाई है, स्पीड we दिया हुआ है।
तो एक सिंपल काइनेमेटिक्स का इक्वेशन लगा सकते हैं, v square minus U square is equal to two A S, ये तो लगा ही सकते हैं हम। अब we square मतलब क्या हो गया, we square मतलब v square minus U square मतलब जीरो, इनिशियली स्पीड इसका जीरो है, is equal to two into g into, ये हाइट अगर y है और ये पूरा का पूरा हाइट s दिया हुआ है तो इतना क्या होगा, ये वाला जो हाइट इसका होगा वो s माइनस वाई हो जाएगा। इस इंस्टेंट पर इसकी वेलोसिटी पूछ रहा है, तो जब हमने इसको यहाँ से ड्रॉप किया तो ये s minus y distance travel किया, height s minus y height इसने ट्रेवल कर लिया। तब अब पूछ रहा है कि इस पॉइंट पर इसकी वेलोसिटी क्या होगी, तो ये लगा दिया मैंने इक्वेशन। यहाँ से तुम v is s को लिख सकते हो s माइनस वाई, और यहाँ पे v is equal to under root two g into s minus y हो जाएगा। ठीक है, अब देखो एक चीज़ यहाँ पे दिया हुआ है, ये ध्यान रखना, ये दिया हुआ है K E is equal to three times potential energy. Kinetic energy का मतलब half into M into V का स्क्वायर होता है, तो we square के जगह पे इस वाले का स्क्वायर कर दोगे तो स्क्वायर रूट खत्म हो जाएगा, तो हमारे पास बच गया two g into S minus Y. कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए यहाँ पे, ये तो सिंपल मैथमेटिक्स चल रहा है अभी। This is equal to three into potential energy. Potential का फॉर्मूला, पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला हमारे पास होता है एम जी एच, तो M into g into H कितना लेंगे, अर्थ से जितना हाइट पे होता है वो एच लेते हैं, तो यहाँ पे वाई हाइट पे है वो, तो यहाँ पे थ्री एम जी वाई लिख दो। इसको सॉल्व करोगे तो एम से एम खत्म हो जाएगा और जी से जी खत्म हो जाएगा, तो हमारे पास ये टू से टू भी खत्म हो जाएगा, हमारे पास बच गया S minus Y is equal to three Y. तो यहाँ से जो एस की वैल्यू निकल गई वो हो गई फोर वाई, फोर वाई आ गई। फोर वाई के साथ साथ हम यहाँ पे ये भी तो निकाल सकते हैं y is equal to S upon four. मतलब ये हुआ कि ये s upon four distance travel करेगा, ठीक है, तब वहाँ पे आकर के इसकी kinetic energy is equal to three times potential energy होगी। तो तुमसे ये भी पूछ सकता था, ठीक है, आ, ये भी मतलब अगर तुमसे y का डायरेक्ट यहाँ पे वैल्यू ना देता, परसेंटेज दे देता, तो भी तुम निकाल सकते हो, ठीक है। तो वहाँ पे s अपॉन फोर पूछ दिया हो तो s अपॉन फोर देख लो, यहाँ पे तीन गो ऑप्शन में s अपॉन फोर है, ये तो अपने आप खत्म हो जाएगा, s अपॉन फोर है ही नहीं। अब इस y की वैल्यू को यहाँ से उठाओ और यहाँ डाल दो, तो हमारे पास v की वैल्यू कितनी हो जाएगी, जो v की वैल्यू हो जाएगी वो हो जाएगी under root two g into S minus S upon four. तो s minus S upon four को हम लिख सकते हैं three S upon four, three S upon four, ये दो से दो बार में ख़त्म हो जाएगा।
तो यहाँ से जो वेलोसिटी की वैल्यू आ गई वो under root three G S upon two आ गई। देखो three G S upon two पूरा का पूरा अंडर रूट में है, तो ये this is your correct option. ऐसे क्वेश्चन तुम बना सकते हो, ठीक है। अब मैंने तो ऐसे क्वेश्चन बना दिया, लेकिन क्या होता है कि जब इतना भयानक स्टेटमेंट देखेंगे ना, तो भयानक स्टेटमेंट पे ही फट जाती है लोगों की, तो वो सॉल्व ही नहीं कर पाते हैं, ठीक है। मैं भी जब स्टूडेंट लाइफ में था, तुम्हारी समय में जब जैसा मैं ट्वेल्थ क्लास में इलेवेंथ क्लास में था, तो मेरी भी सिचुएशन नहीं होती थी, बनती नहीं थी, भारी क्वेश्चन होता था कि यार ये कितना टफ आ गया। लेकिन जैसे ही तुम प्रैक्टिस करोगे ना क्वेश्चन की, तो भाई मतलब समझ जाओ कि तुम्हारे लिए हर क्वेश्चन ईजी हो जाएगा। और क्वेश्चंस को ईजी बनाना चाहते हो खुद के लिए तो प्रैक्टिस करना पड़ेगा। Practice makes a man perfect, ठीक है। और एक और चीज़ तुमको बता रहा हूँ कि होता है ना कि मतलब प्रैक्टिस मतलब क्या, एक्सपीरियंस। तो एक स्टेटमेंट कहा गया है जो कि मैं संदीप माहेश्वरी जी की वीडियोस देखता हूँ तो उसमें मेरे को मिला है स्टेटमेंट कि एक्सपीरियंस से एक आदमी सक्सेस होता है। और एक्सपीरियंस कहाँ से आता है? बैड एक्सपीरियंसेस से। तो ये बैड एक्सपीरियंस क्या होता है? ये बैड एक्सपीरियंस तुम यहाँ पे अपने लाइफ में अप्लाई कर सकते हो, ट्वेल्थ क्लास में, इलेवेंथ क्लास में तो अप्लाई कर सकते हो। वो ये है कि तुम तुमसे क्वेश्चन नहीं बन रहा है। जब तुमसे क्वेश्चन नहीं बना ना, जूझते रहो उस क्वेश्चन से, जब तक बने नहीं तब तक छोड़ो नहीं उसको। अभी नहीं बन रहा है, एक घंटे के बाद बनाओ, एक घंटे के बाद नहीं बन रहा है शाम में बनाओ, शाम में नहीं बन रहा है सुबह में बनाओ, लगे रहो उसको। छोड़ दिया ना, अगर तुम क्वेश्चन को छोड़ दे रहे हो ना, समझो तुमको IIT छोड़ देगा, ध्यान में रखना। तो अगर IIT जाना है, अगर तुम्हें एम्स कॉलेज में जाना है, तुम्हें neet का एग्जाम क्लियर करना है, अच्छे मार्क्स से क्लियर करना है, तो क्वेश्चंस के साथ लगे रहना पड़ेगा, प्रैक्टिस करना पड़ेगा, a lot of practice, because practice makes a man perfect. मैं अपने बहुत सारे वीडियोस में ये बात बोला हूँ, फिर बोल रहा हूँ, practice makes a man perfect. तुम्हें भी ये परफेक्ट बनाएगा, तुम भी एग्जाम क्लियर करोगे। अगर प्रैक्टिस नहीं करोगे तो क्लियर नहीं होगा। जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ज़्यादा एक्सपीरियंस होता जाएगा क्वेश्चन सॉल्व करने का, और जब एक्सपीरियंस होगा ना तो कॉन्फिडेंस आएगा, और वो जो कॉन्फिडेंस होता है ना वही तय करता है कि शिकार कौन है और शिकारी कौन है। ध्यान से रखो, एक जंगल में शेर होता है और जंगल में हाथी होता है। तो शेर क्या होता है? शेर होता है जंगल में मतलब सबसे लंबा नहीं है, जंगल का सबसे ताकतवर नहीं है, सबसे ताकतवर हाथी है, सबसे लंबा जिराफ होता है। जंगल का सबसे बुद्धिमान भी नहीं है शेर, जंगल का सबसे तेज दौड़ने वाला भी नहीं है शेर, लेकिन फिर भी जंगल का राजा कहा जाता है। क्यों? क्योंकि उसके अंदर कॉन्फिडेंस है। जब एक शेर और एक हाथी सामने सामने आते हैं ना, तो दोनों के मन में एक चीज आता है, लंच।
जो हाथी के मन में आता है वो बता रहा हूँ, उसके मन में आता है कि आज ये शेर मेरा लंच कर लेगा, और शेर के मन में आता है कि आज मैं इसका लंच कर लूँगा। इसी वजह से वो शेर उस हाथी का शिकार करता है। अदरवाइज हाथी तो मार देगी एक लात से तो शेर का कहानी खत्म हो जाएगा। एक अपना पन, एक पैर उठा करके शेर के ऊपर रख दे तो उसकी कहानी खत्म हो जाएगी। लेकिन फिर भी वो जो कॉन्फिडेंस होता है ना, वो बड़ी गजब की होती है। और जब तुम्हारे अंदर कॉन्फिडेंस की लेवल बढ़ने लगेगी, इंक्रीज होने लगी ना, तब तुम्हारे अंदर राइट एटीट्यूड आएगा। और राइट एटीट्यूड बहुत बड़ी चीज़ होती है, बहुत कम लोगों के अंदर होती है। तुम जो, जो भी किसी भी फील्ड में जो सक्सेस लोग हुए हैं उनसे जा करके तुम मिलोगे तो उनके अंदर राइट एटीट्यूड तुम्हें दिखाई देगा, और वो राइट एटीट्यूड कॉन्फिडेंस से निकल के आती है, ठीक है। और कॉन्फिडेंस कहाँ से निकल के आता है? एक्सपीरियंस से। एक्सपीरियंस कहाँ से आता है? बैड एक्सपीरियंसेस से। मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, इसको पॉज करके छाप लो, और ये फ्लो चार्ट में बना दे रहा हूँ। ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, कभी-कभी मैं इंपॉर्टेंट बात बता देता हूँ। सबसे ऊपर क्या है? सक्सेस। सक्सेस कहाँ से आता है? एटीट्यूड से। ये एटीट्यूड राइट एटीट्यूड है, इसको ईगो ना समझ लेना। एटीट्यूड कहाँ से आता है? कॉन्फिडेंस से। कॉन्फिडेंस कहाँ से आता है? एक्सपीरियंस से। और एक्सपीरियंस कहाँ से आता है? बैड एक्सपीरियंसेस से। बैड एक्सपीरियंसेस। तो जो एक्सपीरियंस की जो बीज है ना, उसको तुम बोओगे तभी जाकर के उससे सक्सेस नाम की फल तुम पाओगे। एक्सपीरियंस, एक्सपीरियंस नाम की बीज तुम बो दिए और उसमें उस एक्सपीरियंस की बीज तुम बो दिए तो कॉन्फिडेंस नाम का पौधा निकल के आएगा, ठीक है। जब वो बड़ा होगा ना तो उसके अंदर तुम्हें एटीट्यूड दिखाई देगा, और वो जो एटीट्यूड होगा उससे सक्सेस निकल के आएगी। और मैं फिर बता रहा हूँ कि मैं राइट एटीट्यूड की बात कर रहा हूँ, रॉन्ग एटीट्यूड की बात नहीं कर रहा हूँ। एंड एटीट्यूड ऑफ लर्निंग, ये होता है राइट एटीट्यूड। एटीट्यूड का मतलब हो गया मतलब काम करने का एक अलग तरीका। एक इंटेलिजेंट स्टूडेंट होता है, तुम्हारे क्लास में भी बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जिनके पास क्वेश्चन आते ही टीचर से पहले सॉल्व करके बैठ जाते होंगे। टीचर से जो क्वेश्चन सॉल्व नहीं होता होगा वो स्टूडेंट सॉल्व कर देते होंगे। लेकिन वो तब होता है ना बच्चे, तब होता है जब उसके अंदर वो एटीट्यूड डेवलप हो जाता है, उसके अंदर एक स्किल डेवलप हो जाता है। वो होता है प्रैक्टिस से। और प्रैक्टिस का मतलब मैं यहाँ पे तुम्हें एक्सपीरियंस बता रहा हूँ। वही प्रैक्टिस का सिनोनिम्स यहाँ पे एक्सपीरियंस में लिखा हुआ हूँ, ठीक है। तो अगर उसके अंदर समझ, वो उस लेवल की अंडरस्टैंडिंग है, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बन गया है वो बच्चा, और तुम्हें लगता है कि IIT में जाएगा और वो जाएगा भी IIT में, तो समझ जाओ कि उसने सबसे पहले एक्सपीरियंस नाम की बीज बोई थी, तब जाकर के आज उसको ये सारी चीज़ें मिल रही हैं, ठीक है। मेरी ये बातें समझो और समझ करके उसको लाइफ में भी अप्लाई करो, आगे बढ़ो। तुम्हारे लिए भी IIT के द्वार खुले हुए हैं, उस स्टूडेंट के लिए भी खुले हुए हैं, सबके लिए खुले हुए हैं। जहाँ से सीख सको सीखो, अपने टीचर के पास जाओ, जितना मन करे उतना पूछो, टीचर के डांटने के बाद भी पूछो, टीचर के मार देने के बाद भी पूछो। अगर टीचर डांट दे और टीचर मार दे तो वो भी ले लो, क्योंकि वो दे रहा है तुम्हें, ठीक है। आखिर तुम्हारे अंदर कोई कमी होगी तभी वो टीचर डांटेगा, तभी वो टीचर तुम्हें मारेगा। अपने अंदर से उस कमी को उस दिन के बाद दूर कर देना और thanks कह देना उस टीचर को जिसने तुम्हें मारा हो, जिसने तुम्हें डांटा हो, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट बात मैं तुम्हें बता रहा हूँ। चलो आओ बात करते हैं, वीडियो बहुत लंबा हो रहा है और वीडियो लंबा इसलिए होगा, कई बार ऐसा होता है कि मेरा वीडियो, कुछ वीडियोस लंबे हो जाते हैं क्योंकि वहाँ पे बहुत ज़्यादा डीप में जाने की ज़रूरत पड़ती है। अब मैं जाता हूँ इस टॉपिक में डीप में जाने की ज़रूरत है, इसलिए मैं इतने सारे Numericals करा रहा हूँ। अभी दो तीन Numericals और इसमें अच्छे अच्छे Numericals करेंगे। तो मैं इसको रब कर रहा हूँ, रब करके और आगे बढ़ते हैं, दूसरा न्यूमेरिकल देखते हैं। jee 2003 का क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसलिए करा रहा हूँ। इंपॉर्टेंट क्या मतलब, कॉन्सेप्चुअल है। कह रहा है कि spring of spring constant, spring of K is equal to 5 into ten to the power 3 newton per meter is stretched initially by 10 centimeter, is stretched initially by 10 centimeter from unstretched position, from unstretched position. कह रहा है कि find work required to stretch it further by another 5 centimeter, find work required to stretch it further by 5 centimeter. Option number A में है 12.5 newton metre, option number B है 18.75 newton metre, option number C है 25 newton metre and option number D है 6.25 न्यूटन मीटर।
अच्छा क्वेश्चन है, बड़ा सा, बड़ा सिंपल क्वेश्चन है, एक जगह पे बस कंसेप्ट लगाए क्वेश्चन बंद, ठीक है। तो उस एक जगह पे आ, तुम कंसेप्ट लगाओ और वीडियो को पॉज करके बनाओ। अगर तुमसे नहीं बन रहा है तो कोई बात नहीं, मैं हूँ यहाँ पे बताने के लिए। अगर बन रहा है तो ट्राई कर लो, नहीं बन रहा है तो आ जाओ हम ट्राई करते हैं मिल करके। देखो बच्चों, कह रहा है कि spring of spring constant this is stretch initially by 10 centimetre from unstretched position. अच्छा, तो Work डन पूछ रहा है, तो हमें मालूम है कि Work done by conservative force with negative sign this is equal to होता है हमारे पास U final minus U initial, इतना होता है। अभी हम क्या करेंगे, माइनस साइन को राइट साइड में भेज दो, तो it implies work done by conservative force is equal to U initial minus U final. U initial मतलब one by two K x one square, U final मतलब one by two K x two square. यहाँ से क्या करो, वन बाई टू के कॉमन ले लोगे तो ये हो जाएगा एक्स वन का स्क्वायर माइनस एक्स टू का स्क्वायर। अब one by two into K कितना दिया हुआ है, five into ten to the power three, five into ten to the power three into हमारे पास एक्स वन कितना दिया हुआ है बाई टेन सेंटीमीटर, टेन सेंटीमीटर ये न्यूटन मीटर में दिया हुआ है, सेंटीमीटर में दिया हुआ है, तो इसको कन्वर्ट कर लो मीटर में। टेन सेंटीमीटर मतलब जीरो पॉइंट वन का स्क्वायर माइनस फाइव सेंटीमीटर मतलब जीरो पॉइंट जीरो फाइव का स्क्वायर। इसको सॉल्व करो अब तुम, अब मेरे से सॉल्व ना कराओ तो यहाँ से तुम्हें work done by conservative force बराबर समथिंग जूल आ जाएगा। That will be your answer. और इसका आंसर मैं तुम्हें देख के बता रहा हूँ, इसका आंसर है, लेट मी चेक, इसका आंसर है 6.25 न्यूटन मीटर। मतलब यहाँ पे जूल नहीं होगा, न्यूटन मीटर में दिया होगा, कोई बात नहीं। D is correct option, D को टिक करोगे और यहाँ से सॉल्व करके आंसर निकालोगे। ऐसे मेरे टिक करने से टिक मत कर देना, सॉल्व करके आंसर निकालोगे और मैच करोगे इतना आ रहा है कि नहीं, आंसर इतना ही होगा इसका। अब आओ आगे बढ़ते हैं, इसको मिटा करके थोड़ा सा और बढ़िया बढ़िया एग्जाम्पल और करते हैं, कंसेप्चुअल एग्जाम्पल। एक दूसरा क्वेश्चन है मेरे पास, ये क्वेश्चन है jee 2017 का। अच्छा क्वेश्चन है, कह रहा है और time dependent force F is equal to 6T acts on a particle, on a particle of mass 1 kilogram, of mass 1 kilogram. If the particle starts from rest, if the particle starts from rest, the work done by the force during the first 1 second will be, the work done by the force during the first 1 second will be, option number A है 9 जूल, ऑप्शन नंबर बी है 18 जूल, ऑप्शन नंबर सी है 4.5 joule and option number D है 22 जूल। बनाएं इसको, सॉल्व करें जरा, आप खुद से ट्राई कीजिए, अगर नहीं बन रहा है तो कोई बात नहीं। और time dependent force F is equal to 6T acts on a particle of mass 1 kilogram. यहाँ पे क्या कर सकते हैं, F को हम एम ए लिख सकते हैं, M A is equal to 6T, clear है। और एम ए में ए को D V upon D T भी तो लिख सकते हैं, M into D V upon D T is equal to 6T। अब यहाँ से M D V is equal to 6T D T, दोनों तरफ इंटीग्रेशन कर दो। जब इनिशियल वेलोसिटी 0 है तो टाइम 0 है, जब इनिशियल फाइनल वेलोसिटी v हो गया तो टाइम कितना हो गया t। It implies M V is equal to 6 T square by 2, इतना हो जाएगा। अब यहाँ से क्या करोगे तुम, ये हो जाएगा 3 और velocity is equal to 3 T square upon M. कह रहा है कि फर्स्ट 1 सेकेंड मतलब टाइम को 1 दे दिया है और वेलोसिटी निकालने के लिए मास कितना दिया हुआ है, 3 टी स्क्वायर अपॉन, यहाँ पे सॉरी यहाँ पे एम होगा, मास कितना दिया, मास 1 किलोग्राम दिया हुआ है। देखो यहाँ पे, यहाँ पे 1 डाल दोगे तुम तो ये हो जाएगा 3 मीटर पर सेकेंड।
वाह, 3 मीटर पर सेकंड आ गया। तो अब क्वेश्चन क्या कह रहा है, the work done by the force, work done बोल रहा है, तो work डन निकालने के लिए Work Energy थ्योरम लगाओ और work done is equal to K final minus K initial लगा दो। के फाइनल, के फाइनल मतलब half M V square minus K initial का मतलब half M U square, half into M दिया है वन इंटू we square मतलब नाइन, इस थ्री का स्क्वायर कर दो। और कह रहा है a time dependent force F acts on a particle of mass 1 kilogram, ठीक है। If the particle starts from rest, starts from rest बोला है मतलब you zero हो जाएगा, मतलब ये इनिशियल काइनेटिक Energy जीरो हो जाएगा। अब यहाँ से अगर तुम work डन निकालो तो that will be 4.5 joule and this is your final answer. Wow. तो इस तरह से तुम क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हो। एक और क्वेश्चन देख लेते हैं, वैसे तो वीडियो बहुत बड़ा हो गया लेकिन कोई बात नहीं, सीखने के लिए हम कुछ भी कर सकते हैं। एक और एग्जाम्पल देखते हैं, बढ़िया सा एग्जाम्पल देखते हैं। आ जाओ बच्चों, मेरे पास एक दूसरा एग्जाम्पल अच्छा है, एच सी वर्मा का क्वेश्चन है, ये jee मेंस neet का क्वेश्चन नहीं है, ये एच सी वी का क्वेश्चन है, ये भी फेमस क्वेश्चन है। तो आओ इसको प्रैक्टिस करते हैं। एक्सरसाइज का क्वेश्चन है, ये एक ग्राउंड दिया हुआ है और बोल रहा है कुछ हाइट पे एक ऐसे स्प्रिंग लगा हुआ है और इस स्प्रिंग से एक ब्लॉक जुड़ा हुआ है। ग्राउंड से इसका हाइट जो है वो दिया हुआ है y is equal to 2 metre और ब्लॉक का मास दिया है 0.1 किलोग्राम। ओ भाई 1 किलोग्राम दे देते हैं। X is equal to 0.05 metre, K is equal to 100 newton per meter. कह रहा है when the block is compressed and released, find where will it hit the ground. When the block is compressed and released, where will it hit the ground?
अच्छा ये क्वेश्चन है तो अच्छी बात है। इस ब्लॉक को जब तुम कंप्रेस करोगे, स्प्रिंग कंप्रेस होगा, और कंप्रेस करने के बाद जब तुम इसको रिलीज करोगे तो ये ब्लॉक आएगा और कुछ ऐसे आएगा, टपक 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 टपक, यहाँ आकर के ग्राउंड को हिट कर देगा। तो पूछ रहा है कि ये जो डिस्टेंस है, इस डिस्टेंस को हम काइनेमेटिक्स में क्या बोलते हैं? रेंज बोलते हैं, रेंज, रेंज। ये रेंज पूछ रहा है तुमसे, बता दो ये रेंज कितना होगा। मुश्किल नहीं है, मुश्किल नहीं है, कॉम्प्लेक्स भी नहीं है, कंसेप्चुअल है। मुश्किल होना अलग है और कॉम्प्लेक्स होना अलग है और कंसेप्चुअल होना अलग है। तो ये क्वेश्चन कंसेप्चुअल है थोड़ा सा इसमें। अच्छा, ये एक चीज़ तुमको बता रहा हूँ कि एच सी वर्मा के बुक में कैलकुलेशन बहुत ज़्यादा देता है। यहाँ पे कैलकुलेशन दिया हुआ है 0.1 किलोग्राम, अगर चाहता तो 1 केजी दे देता। यहाँ पे एक्स दे दिया है 0.05 मीटर, अगर चाहते तो 5 मीटर दे देते। लेकिन एच सी वर्मा सर ना बहुत होशियार आदमी है और बुद्धिमान आदमी है। वो क्या सोचते हैं कि इंजीनियर बनाने के लिए बच्चों का माइंड शार्प होना चाहिए, और अगर शार्प माइंड चाहिए तो उसके लिए कैलकुलेशन ज़्यादा करना पड़ेगा। इसीलिए वो कैलकुलेशन ज़्यादा डालते हैं ताकि तुम बहुत ज़्यादा कैलकुलेट कर लो और कैलकुलेशन की वजह से तुम्हारा माइंड शार्प हो जाए, तुम बहुत जल्दी से सोच सको, डिसीजन बहुत जल्दी से ले सको, इसीलिए ऐसा देता है। तो अगर हमें पूछ रहा है कि ये रेंज चाहिए तो हम क्या करेंगे, रेंज निकालने के लिए इसको कई स्टेप्स में बनाना पड़ेगा, एक स्टेप में नहीं होगा। सबसे पहले एस इज इक्वल टू, हम यहाँ पे एक फॉर्मूला लगाएंगे, अपोजिट साइड में जाने पे मार्कर थोड़ा सा डिस्टर्ब हो जाता है। फॉर्मूला लगाएंगे S is equal to U T plus half A T square. S मतलब क्या, ये वाई, तो अगर हम y is equal to two लें तो टू माइनस टू लोगे, क्योंकि ये वाई एक्सिस है ना, तो माइनस टू लोगे, नीचे की तरफ है तो माइनस टू हो जाएगा। यू टी इनिशियली जीरो है, कंप्रेस करके छोड़ोगे तब ना, तो इनिशियल तो जीरो होगा, यू जीरो हो गया, plus one by two into g into T square, g को तुम टेन ले लो, ये पाँच हो जाएगा, और यहाँ से तुम टी निकालोगे तो your T will be two upon five and, and अच्छा यहाँ पे ये माइनस जी लेना पड़ेगा हमें, ये ए के जगह पे माइनस जी लेना पड़ेगा, ठीक है। अब माइनस माइनस कैंसिल हो जाएगा और टू अपॉन फाइव हो जाएगा, तो two upon five T square, यहाँ से टी की वैल्यू निकालोगे अंडर रूट जीरो पॉइंट कितना होगा, जीरो पॉइंट फोर होगा, ठीक है। टी की वैल्यू यहाँ से आ गई हमारे पास। अब इस टी की वैल्यू को उठाओ और रेंज क्या होता है, रेंज निकलने के लिए R is equal to U cos theta, U cos theta into T. कैसे हो गया ये, तुम सोच रहे हो कैसे हो गया। देखो जब ये ब्लॉक इस पॉइंट पे आएगा तो इसका वेलोसिटी ऐसे होगा, इसकी वेलोसिटी के दो कंपोनेंट्स लेंगे हम, एक कंपोनेंट हो जाएगा ये u है, ये होगा u cos theta और ये होगा u sin theta. अगर ये कैसे आ रहा है तुमको नहीं मालूम है तो काइनेमेटिक्स में जाकर के तुम्हें प्रोजेक्टाइल मोशन सीखना पड़ेगा, तब जाकर के ये समझ में आएगा। तो वहाँ पे जाकर के सीख सकते हो, वीडियोस मेरे बने हुए हैं। U cos theta into T हो गया। अब क्या करोगे, अच्छा ये कहाँ से है ये तुमको बता दे रहा हूँ, ये तो नॉर्मल है। ये रेंज के लिए भी वही फॉर्मूला लगाई, लगाओगे, U T plus half A T square. U T मतलब यहाँ पे you cos theta लेंगे ना, एक्स रेंज एक्स एक्सिस का बात हो रहा है तो कॉस थीटा लेंगे, तो u cos theta into T plus ये वाला जो है ना जीरो हो जाएगा। क्यों? क्योंकि हम एक्स एक्सिस की बात करते हैं और एक्स एक्सिस पर वाई एक्सिस जीरो होता है, तो ये एक्सेलरेशन किस तरफ एक्ट करता है, वाई एक्सिस के अलोंग होता है ना एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, तो इसीलिए ये पूरा का पूरा टर्म जीरो हो जाएगा। तो r is equal to u cos theta into T. अच्छा यहाँ पे u भी नहीं दिया हुआ तो u भी फाइंड करना पड़ेगा हमें। हम्म, कोई बात नहीं, हम क्या करते हैं इसको मिटा देते हैं, ये वाला t का वैल्यू रहेगा, तुम फाइंड आउट करोगे यहाँ से, और इसको मिटा करके हम पता करते हैं कि u कितना होगा। हम क्या करेंगे कि यहाँ पे हम एक कॉन्सेप्ट लगा सकते हैं। देखो एक्सटर्नल फोर्स नहीं है और नॉन कंजर्वेटिव फोर्स की बात नहीं किया हुआ है, तो इस केस में हम कंजर्वेशन ऑफ Mechanical Energy लगा सकते हैं। तो U I, U I plus K I is equal to U F plus K F, ये कॉन्सेप्ट लग जाएगा। यू आई मतलब half M U, sorry U I मतलब यहाँ पे जब ये ब्लॉक स्ट्रेच नहीं है तो यहाँ पे क्या है, पोटेंशियल Energy जीरो, तो ये जीरो हो जाएगा। अब प्लस के आई मतलब half M U square, this is equal to U final. जब इस ब्लॉक को कंप्रेस करोगे तो इसके अंदर क्या आएगा, एक पोटेंशियल Energy आएगा। पोटेंशियल Energy कितना होगा, हाफ के एक्स स्क्वायर। तो यहाँ से देखो हाफ से हाफ खत्म हो जाएगा और u is equal to तुम्हारे पास u is equal to x into under root k upon m हो जाएगा। यहाँ पे वैल्यू पुट कर दो, x कितना दिया हुआ है ये देखो 0.05 दिया हुआ है, 0.05 इंटू अंडर रूट के हमें कितना दिया है 100, अच्छा डिवाइडेड बाई m कितना दिया हुआ है 0.1। यहाँ से तुम u की वैल्यू जो भी आएगा वो फाइंड आउट करो और u की वैल्यू यहाँ से उठा करके यहाँ पे डाल दो, तुम्हें r की वैल्यू मिल जाएगी।
Range is equal to something metre will be your answer. Calculation मैं नहीं कर सकता क्योंकि ऑलरेडी वीडियो बहुत लंबा हो चुका है। मैं जनरली कैलकुलेट नहीं करता हूँ क्योंकि वो तो तुम कर ही सकते हो। What is most important is, most important is concept. मेरा काम होता है तुम्हें हर टॉपिक का बेस्ट से बेस्ट कॉन्सेप्ट प्रोवाइड करना, ताकि तुम अपने जो भी exam JEE mains, JEE advance, NEET की क्वेश्चन जो भी हो बना सको, उस एग्जाम की preparation कर सको, ठीक है। इसलिए ये वीडियो लंबा हुआ है। इसके पीछे वाला वीडियो सिर्फ 19 मिनट या 21 मिनट का था, ये लंबा चला गया, तो कोई बात नहीं है, उससे वीडियो लंबा कभी-कभी चला जाता है। लंबा छोटा से मतलब नहीं है, कॉन्सेप्ट से मतलब है। ये लंबा इसलिए गया क्योंकि ये कॉन्सेप्चुअल टॉपिक है और यहाँ से क्वेश्चन आने की पॉसिबिलिटी सबसे ज़्यादा है। एक पॉसिबिलिटी है work energy and, uh, work energy theorem से, एक पॉसिबिलिटी यहाँ से है, ठीक है। I hope आप लोगों को ये समझ में आया। और कल के लेक्चर में हम पढ़ेंगे पावर, ठीक है, वहाँ से भी कभी-कभी क्वेश्चंस पूछ देता है। पावर भी इंपॉर्टेंट है, पावर पढ़ेंगे कल के लेक्चर में। और आप ये पूरा का पूरा नोट कर ले, कोई भी टॉपिक समझ में नहीं आया हो तो बार-बार वीडियो को घुमा करके देखें। और अगर आप हमसे लाइव पढ़ना चाहते हैं तो नीचे दिए हुए नंबर पे हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर आप करियर काउंसलिंग करना चाहते हैं, करियर में किसी भी तरह की दुविधा में हैं आप, तो मैंने उसके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट स्टार्ट कर दिया है, ठीक है, कोई चार्ज नहीं देना आपको। देखो, मैं भी जब तुम्हारे एज में था ना, जब मैं पढ़ता था इलेवन ट्वेल्थ में, तो बहुत सारे डाउट्स चलते थे। कभी-कभी मेरे को लगता था कि मैंने इंजीनियरिंग चूज़ करके अच्छा किया कि नहीं किया। कभी-कभी मेरे को लगता था कि यार मैं फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स, मेरी क्लासेस इतनी सारी चलती हैं, रोज़ क्लासेस होते हैं, तो मैं टाइम मैनेज कैसे करूँ। फिर उसके बाद संडे को क्या पढ़ूँ। फिर उसके बाद होता था कि कौन से बुक्स फॉलो करूँ, कौन से बुक्स को छोड़ूँ। कभी-कभी मेरे को एच सी वर्मा अच्छा लगता था, कभी डी सी पांडे अच्छा लगता था। हमारे सर जो थे फिजिक्स पढ़ाने वाले, वो एक क्लास में बहुत सारे Numericals कराते थे, तो कभी-कभी वो हमको अच्छा लगता था। सोचते थे कि पूरा कंफ्यूज होकर रहते, करे तो करे क्या। इसीलिए हम ये चीज़ को समझ सकते हैं कि आप जैसे स्टूडेंट्स के मन में बहुत डाउट होता है, तो मैंने एक करियर काउंसलिंग स्टार्ट कर दिया। करियर काउंसलिंग का मतलब है कि आप अपने करियर में जो भी आपको दुविधा है हमसे शेयर कर सकते हैं, हम अपने एक्सपीरियंस के बेस पे आपको सोल्यूशन बताएंगे, ठीक है। पूरा लिख लें, छाप लें, नोट कर लें, अपना नोट्स बना करके चलें, क्योंकि your notes will be your final friend at your final examination. वही एग्जामिनेशन के टाइम में आपका फ्रेंड होगा, ठीक है। मैं उम्मीद करता हूँ आपको पूरा का पूरा समझ में आया, ठीक है। दुविधा है, दिक्कत परेशानी है, वीडियो को बार बार घुमा करके देखें। होप आप लोग जीवन में जो भी करेंगे उसमें सफलता प्राप्त होगी आपको। All the very best.